बात करेंगे बाजार की, क्योंकि यहाँ भी काफी अच्छे ग्लोबल संकेतों से बाजार में तेजी रही। जैसा कि इस वक्त हमारे बल्लेबाजों के जो वो हैं बल्ले से निकल रहे हैं जिस तरीके से तेजी से रन, वैसे ही मार्केट में भी आज तेजी देखने को मिली। इसी के साथ बाजार आज बढ़त पर भी बंद हुआ। सेंसेक्स 742 अंक चढ़कर पैंसठ हजार छह सौ छिहत्तर पर बंद हुआ, तो निफ्टी 232 अंक चढ़कर 19,675 पर बंद हुआ। आज सबसे ज्यादा तेजी रियलिटी आईटी शेयरों में रही, साथ ही मेटल, ऑटो, तेल, गैस शेयरों में खरीदारी देखी गई। मार्केट का पूरा एक्शन समझने के लिए चलते हैं यतिन के पास। यतिन, बताएं जरा सेक्टर्स और शेयरों का आज कैसा हाल रहा?
देखिए, आज भारतीय बाजारों की बात करें तो जो यूएस का इन्फ्लेशन डेटा आया उसके बाद मार्केट में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी हमने देखी ग्लोबली, जिसका असर भारतीय बाजारों पे भी पड़ा। अगर हम markets की बात करें तो ज़बरदस्त तरीके से यहाँ खरीदारी दिखी। अगर हम आज की गेनर्स की बात करें तो आईटी Stocks में से आपको टेक महिंद्रा और इन्फोसिस जैसे काउंटर्स में तेज़ी दिखेगी। तो अच्छे रिजल्ट्स के बाद आइशर मोटर्स और मेटल्स में से हिंडाल्को जैसे शेयरों में तीन से चार परसेंट की तेज़ी रही। फ्लिप साइड पे थोड़े ही शेयर्स गिरने वाले थे, बहुत मामूली गिरावट आपने पावर ग्रिड, इंडसइंड बैंक और डॉक्टर रेड्डीज लैब्स में देखी। लेकिन आज निफ्टी का टॉप लूजर बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व बने और दोनों ही Stocks में दो दो परसेंट की डाउनटेक आपने इंट्राडे में आती हुई देखी। मिड कैप्स की बात करें तो ज़बरदस्त एक्शन यहाँ देखने को मिला। नेटवर्क एटीन के शेयर में दस परसेंट की तेजी, तो मोतीलाल ओसवाल और एंजल वन जैसे ब्रोकिंग Stocks में आपने दस दस परसेंट के मूव देखे और मन्नापुरम फाइनेंस मॉर्गन स्टैनली के अपग्रेड के बाद और अच्छे क्यू टू के रिजल्ट्स के बाद शेयर में आपने सात आठ परसेंट की बढ़ोतरी देखी। एफ एन ओ का टॉप गेनर ये रहा। इसके अलावा लूजिंग साइड पर Natco pharma, credit access, Grameen, Vijaya diagnostics जैसे शेयर्स में हल्की फुल्की मंदी आपने ओवरऑल बेसिस पे देखी।
जी, आप बने रहें यतिन हमारे साथ। इससे पहले हम बता दें कि बाजार के फोकस में आज सीमेंट का शेयर रहा, जिसमें बड़े डीमर्जर का ऐलान आज हो गया है। सिर्फ इतना ही नहीं, siemens ग्रुप siemens india में हिस्सेदारी भी बढ़ाने जा रही है। इस कॉम्प्लेक्स डील को समझने के लिए एक बार फिर चलते हैं यतिन के पास। यतिन, समझाएं जरा इस डील को।
तो siemens के प्रमोटर ग्रुप में आपने एक बड़ा अनाउंसमेंट देखा आज जर्मन स्टॉक एक्सचेंजेस पे। siemens एजी और siemens energy के अंदर ये जो रिस्ट्रक्चरिंग हुई है उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें खुल के सामने आई। siemens energy अपना एक 18 परसेंट का हिस्सा siemens एजी को बेचेंगे दो बिलियन यूरोस के आसपास, क्योंकि siemens energy की हालत बहुत ही खस्ता है। बैलेंस शीट को सुधारने के लिए ये पर्टिकुलर कदम उठाए गए हैं। ऑब्वियसली इस पे कोई सीधा असर आपको देखने को नहीं मिलेगा siemens india में, लेकिन siemens एजी ने यह भी अनाउंस किया कि वो siemens india के बोर्ड के समक्ष एक प्रपोजल रखेंगे जिसके अंदर siemens का जो एनर्जी कारोबार है उसको अलग करके अलग से उसको लिस्ट किया जाए। ऑब्वियसली जो प्रक्रिया है, जो अप्रूवल्स हैं और जो फाइनल प्रपोजल है वो तो siemens india के बोर्ड को डिसीजन लेना होगा और स्टॉक एक्सचेंजेस को इन्फॉर्म करना होगा। लेकिन जो प्रेस रिलीज जर्मन एक्सचेंजेस पे फाइल की गई है उससे बहुत सीधी बात यह है कि siemens india का डीमर्जर लगभग लगभग होना तय है, जहां एनर्जी बिजनेस जो कि अभी 35 परसेंट आय को कंट्रीब्यूट करता है उसका डिमर्जर होता हुआ दिखाई पड़ेगा। और ऑब्वियसली क्योंकि siemens energy 25 परसेंट चौबीस पच्चीस परसेंट होल्ड करती है siemens india में, तो उसमें से एक बड़ा चंक 18 परसेंट का वो siemens एजी को बेचेंगे। पिछले हफ्ते ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट आई थी कि 18 परसेंट बीस परसेंट हिस्सेदारी बाजार में बिकने को आएगी, लेकिन ये की हैंगओवर जो था उसको हटाते हुए एक मैनेजमेंट ने क्लैरिटी दी है और इन दोनों चीज़ों के बाद जो है शेयर में आज दो से ढाई परसेंट की तेजी आती हुई नजर पड़ी।
जी, बहुत शुक्रिया तमाम डिटेल्स के लिए आपका यतिन। और अब।